Hello everyone, good evening, welcome back to Parcham. आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे बिल के बारे में जो काफ़ी समय से न्यूज़ में था, ठीक है। हाल ही में इसको Lok Sabha ने पास कर दिया है और अब बारी है राज्यसभा में इस बिल को पेश करने की। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Lok Sabha passes assistant reproductive technology bill, जिसको हम शॉर्ट में ART Bill के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम समझेंगे ये ART Bill क्या है, इसके क्या-क्या क्लॉजेज हैं, इसमें पनिशमेंट के क्या प्रोविजंस हैं और क्या सारी बातें इस बिल में की गई हैं। चलिए साथ ही हम डिस्कस करेंगे कि इसके ड्रॉबैक्स क्या हैं या क्या प्रॉब्लम लेके अभी जो है वो संसद में हंगामा हुआ या फिर संसद में डिबेट हुई, उस टॉपिक को भी हम डिस्कस करेंगे। जो लोग भी यहाँ पे UPSC के एस्पिरेंट्स हैं उनको मैं बताना चाहती हूँ, जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री दोनों पेपर से रिलेशन है इस टॉपिक का, इसलिए इस टॉपिक को आप अच्छे से समझिएगा और हो सकता है आपके बायोलॉजी के भी बहुत से कॉन्सेप्ट यहाँ से कवर हो जाएं। तो इस बिल की अगर हम बात करते हैं तो आप लोग ने एक surrogacy बिल के बारे में भी सुना था। 2019 में Lok Sabha ने surrogacy बिल को पास किया था। उसके बाद ये जो है Lok Sabha ने एक बिल पास किया है जिसको जो IVF इन विट्रो फर्टिलाइजेशन की जो क्लिनिक्स हैं उनको भी रेगुलेट करने की बात करता है। और यहाँ पर इस बिल को ART Bill को पास किया है मनसुख मंडाविया ने, जो कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर को संभालते हैं। पहली बार इस बिल को पिछले सेशन जो मानसून सेशन हुआ था Lok Sabha का 14 सितंबर 2020 में इंट्रोड्यूस किया गया था। फिर इस बिल की जांच करने के लिए एक स्टैंडिंग कमेटी बनाई गई थी और उसके रिकमेंडेशन को मांगा गया था। तो उस स्टैंडिंग कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जो है वो नाइनटीन ऑफ मार्च 2021 को सबमिट की थी। और जब से ये विंटर सेशन शुरू हुआ है अभी अपना Lok Sabha का, तो उसमें फर्स्ट दिसंबर 2021 में इस बिल को फुल वॉइस के साथ जो है वो मतलब Lok Sabha से इस बिल को पास कर दिया गया। अब ये बिल जो है वो राज्यसभा में भेजा जाएगा। ये तो कहानी हो गई इस बिल के बारे में। अब ये एआरटी होता क्या है, इस पूरी कहानी को समझने के पहले दो मेन जो बातें हैं वो मैं आपको समझाना चाहती हूँ, जरा ध्यान से समझ। आप लोग ने Parcham स्टोर विजिट किया होगा, वहां पर काफ़ी कुछ स्टफ है जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होगी और बहुत से स्टूडेंट के कुछ डाउट्स होंगे। तो आपके जो भी डाउट्स हैं, एफएक्यूज हैं, इसके लिए कल शाम को पाँच बजे ऋचा मैम आपके साथ लाइव होंगी इंस्टाग्राम पे, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। सबसे पहले एक टर्म मैं आपको सिखाती हूँ जिसका नाम होता है surrogacy. Surrogacy का मतलब क्या होता है, जो भी पेरेंट्स या जो, जो भी हस्बैंड वाइफ बच्चा कंसीव नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए ये कुछ एडवांस टेक्निक यहाँ पर लाई जाती है जिनको हम surrogacy या फिर IVF इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो जिस पे फीमेल में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम होती है तब हम ऐसी टेक्निक का यूज करते हैं। अब ये surrogacy भी जो है बेटा वो दो प्रकार की होती है, एक ट्रेडिशनल surrogacy होती है और एक जेस्टेशनल Surrogacy होती है। अब इसमें कार्यक्रम क्या होता है ज़रा समझिए। अब किसी भी बच्चे के जन्म के लिए दो चीज़ों का होना ज़रूरी होता है। पहला ओवरी, ओवरी से रिलीज होते हैं ओवम, जिनको हम एग भी कहते हैं। तो फीमेल बॉडी से, फीमेल बॉडी की ओवरी से क्या जनरेट होते हैं, एग या ओवम जनरेट होते हैं, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम मेल बॉडी की बात करते हैं तो मेल बॉडी के जो जर्म सेल हैं उनको हम स्पर्म कहते हैं, जो कि टेस्टस के जरिए जनरेट होते हैं। तो ओवरी से ओवम आते हैं और स्पर्म जो है वो टेस्टस से जनरेट होते हैं। तो ये जो स्पर्म और एग है, जब ये दोनों आपस में मिलते हैं और जाइगोट का फॉर्मेशन होता है या गैमेट का फॉर्मेशन होता है, फर्टिलाइजेशन के बाद बच्चे का जन्म होता है, सेल डिवीजन के बाद बच्चे का जन्म होता है। ये नॉर्मल प्रक्रिया होती है, ठीक है। अब यहाँ पे ट्रेडिशनल Surrogacy में क्या करते हैं, थर्ड लेडी, किसी थर्ड लेडी को हम यहाँ पर इन्वॉल्व कर रहे हैं, उस थर्ड लेडी का हमने एग लिया है और उसकी बॉडी में जो फादर है उसका क्या, उनका क्या कराया, स्पर्म को इंजेक्ट कराया है। तो ये जो थर्ड लेडी है वो उस बच्चे को जन्म देगी। तो जब इस थर्ड लेडी का ही एग है तो उस बच्चे में डीएनए भी थर्ड लेडी के होंगे और जेनेटिक प्रॉपर्टी भी थर्ड लेडी के साथ मैच करेगी। तो जब किसी बच्चे में जो हमने Surrogacy कराई है और उसमें थर्ड फीमेल के भी डीएनए या फिर उसका भी जीन, जीनोम या जेनेटिक सीक्वेंस होता है तो उसको हम ट्रेडिशनल Surrogacy कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक और Surrogacy का प्रकार है, उसको भी हम समझ लेते हैं, जिसको हमने जेस्टेशनल Surrogacy कहा है। इसमें हमने क्या किया, फीमेल बॉडी से एग लिया, मेल बॉडी से स्पर्म लिया और इस एग और स्पर्म को यहाँ पर हमने क्या करवाया, फर्टिलाइज करवाया। और जब जाइगोट या एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो गया तो थर्ड लेडी की ओवरी में, थर्ड लेडी के यूट्रस में इसको हमने इंजेक्ट कर दिया। तो ये थर्ड लेडी क्या करेगी, उस बच्चे को जन्म देगी जिसको हमने सरोगेटेड मदर भी कहा है। तो यहाँ पर एग मदर का है, स्पर्म फादर के हैं, तो जेनेटिक प्रॉपर्टी भी इनकी होगी, ना कि थर्ड लेडी की। तो ये दूसरे प्रकार की Surrogacy है जिसका जिक्र इस ART Bill में किया गया है। I think आपको ये Surrogacy की टेक्निक समझ में आई होगी। आजकल बहुत ही बड़े लेवल पे भारत में Surrogacy होने लगी है, बड़े-बड़े एक्टर एक्ट्रेस वगैरह भी जो है वो Surrogacy करवाते हैं, आप लोगों ने न्यूज़ में देखा होगा। दूसरी जो टेक्निक है वो है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसको IVF भी कहते हैं और नॉर्मल हम और आप जैसे लोग इसको टेस्ट ट्यूब बेबी के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें क्या होता है, बेसिकली ओवरी से एग निकाला जाता है और मेल बॉडी से स्पर्म लिया जाता है। एक टेस्ट ट्यूब में दोनों को स्पर्म और स्पर्म और एग को क्या कराया जाता है, फर्टिलाइज करवाया जाता है, फर्टिलाइजेशन होता है। और जब एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है तो उसको उसी की मदर में, जिससे एग लिया है ना, उसी की मदर में उसको इंजेक्ट कर दिया जाता है और उसके यूट्रस से फिर नाइन मंथ बाद सेल डिवीजन के बाद बच्चे का जन्म होता है। मतलब जब प्रॉपर यूट्रस के अंदर या बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है और जाइगोट का फॉर्मेशन नहीं हो रहा है तो उस केस में हम क्या करते हैं, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या IVF टेक्निक का यूज करते हैं। और इसकी भी जिक्र अभी मनसुख मंडाविया ने इस बिल में की थी। I think आपको ये दोनों टेक्निक समझ में आई होंगी। इन्हीं से रिलेटेड आपका ART Bill इंट्रोड्यूस हुआ है।
ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करते हैं ART Bill के बारे में। तो ART टेक्निक जो है वो प्रेगनेंसी के लिए यूजफुल होती है, जिसमें इमेच्योर एग और स्पर्म को outside of the human body fertile करा के वापस से बॉडी में इंसर्ट कराया जाता है। ये इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट के लिए टेक्निक यूज की जाती है, जिसको हम ART टेक्निक भी कहते हैं। It work, it work by removing egg from the women's body and the egg are then mixed with the sperm to make embryos and the embryo are then put back in the women's body. यही आपका, अ, surrogacy में भी हो रहा है, थर्ड मदर इन्वॉल्व हो रही है उसमें, और ये यही आपका IVF मतलब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में हो रहा है, जो कि मैंने समझाया था। अब कौन-कौन सी चीज़ें इस ART में इन्वॉल्व होती हैं, तो हमें एक तो डोनेशन चाहिए स्पर्म का और एग का, ठीक है, पहली चीज़ तो ये। दूसरी बात, एक प्रॉपर क्लिनिक चाहिए जो कि एक रजिस्टर्ड क्लिनिक हो जिसमें हम IVF टेक्निक कर सकें, तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर की ज़रूरत होती है। साथ ही साथ ये जो जेस्टेशनल surrogacy होती है, इसमें child is carried by non biological mother और सरोगेटेड मदर। तो इस टेक्निक में जैसा कि कहा कि सरोगेटेड मदर इन्वॉल्व होती है, लेकिन उसका उस बच्चे पे कोई अधिकार नहीं होता। बायोलॉजिकल पेरेंट्स वही होते हैं, मदर और फादर, जिनको, जिन्होंने एग और स्पर्म को डोनेट किया है, ठीक है। अब क-, कहाँ पर ये सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, तो इसके लिए ART क्लिनिक होते हैं जहाँ पे IVF और surrogacy की जाती है। साथ ही साथ ART बैंक्स होते हैं जहाँ पर लोग जो हैं वो स्पर्म और एग को डोनेट करते हैं और उन स्पर्म और एग को वहाँ पर स्टोर किया जाता है। तो ART क्लिनिक होते हैं और ART बैंक्स अवेलेबल है हमारे भारत में, जहाँ पर ये सारी प्रोसेस की जाती है। तो अब रेगुलेशन क्या है, तो रेगुलेशन क्या है, ये जितने भी ART क्लिनिक्स हैं जहां पर ये प्रोसीजर हो रही है, चाहे वो IVF की हो चाहे वो surrogacy की हो, और जितने भी ये ART बैंक्स हैं जहां पर स्पर्म को एग को डोनेट किया जा रहा है, रखा जा रहा है, स्टोर किया जा रहा है, ये सभी जो है वो नेशनल रजिस्टर होना चाहिए, इनका प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और ये रजिस्ट्रेशन जो होगा वो केवल और केवल 5 ईयर के लिए वैलिड होगा, 5 साल के बाद आपको री रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। पहली चीज़ इन्होंने ये कहा, जितने भी लोग डोनेट करते हैं स्पर्म या फिर एग को, या फिर जितने भी लोग IVF या surrogacy कराते हैं, उनका एक प्रॉपर डेटाबेस तैयार होना चाहिए जो स्टेट गवर्नमेंट की अथॉरिटी के पास भी होना चाहिए, और स्टेट गवर्नमेंट की एक अथॉरिटी को, अ, अपॉइंट किया जाएगा जो समय-समय पे इन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को, इन ART क्लिनिक और BANK को क्या करेगी, रिव्यू करेगी, चेक करेगी और प्रॉपर डेटाबेस को भी मैनेज करेगी। साथ ही साथ इन क्लिनिक्स की ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर आप IVF करा रहे हैं तो आपको ये चेक भी करना होगा जिस व्यक्ति का आपने एग या स्पर्म लिया है उनको कोई जेनेटिक डिसीज तो नहीं थी, तो कोई डिसीज की प्रोबेबिलिटी तो उस बच्चे को नहीं बनती। तो ये सारी चेक करने का काम भी इन क्लिनिक और BANK का होता है। अब यहाँ पे कंडीशन क्या है गैमेट डोनेशन की, मतलब स्पर्म और एग डोनेशन करने की कंडीशन क्या है। तो पहले तो एक रजिस्टर्ड BANK में ही इसको डोनेट किया जा सकता है जहाँ पे उसे कलेक्ट और स्टोर किया जाएगा। अब मेल, मेल जो है वो स्पर्म को डोनेट कर सकते हैं अगर वो 21 ईयर से 55 ईयर्स के बीच के हैं। और फीमेल के लिए यहाँ पे कंडीशन दी है कि वो लोग एग डोनेट कर सकती हैं अगर उनकी एज 23 से 35 ईयर है। तो इस बिल में ये एज का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया है, 21 से 55 मेल के लिए एज है और 23 से 35 जो है वो फीमेल के लिए एज डिफाइन की गई है। साथ ही साथ जो भी फीमेल एग या ओवम को डोनेट करती है वो पहले से मैरिड होनी चाहिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि अनमैरिड वुमेन इसमें इन्वॉल्व हो रही है। कोई भी कमर्शियल पर्पस नहीं होना चाहिए, मतलब कोई भी यहाँ पे बीच में बिचौलिया या दलाल नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिसने एक बेचारी जो गरीब महिला है उसको उकसाया कि हाँ आपको इतना पैसा मिलेगा, आपको ऐसा डोनेट करना चाहिए, तो मतलब कोई भी कमर्शियल यहाँ पे एजेंडा इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, कोई भी दलाल यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। पहली चीज़ तो यहाँ पर ये बात भी मैंशन की गई है। दूसरी बात, यहाँ पे जो भी फीमेल एग को डोनेट करती है वो पहले से मैरिड होना चाहिए और उसका खुद का एक लाइफ, खुद का एक जीवित, खुद का एक बच्चा होना चाहिए, तभी वो फीमेल जो है वो डोनेशन कर सकती है या surrogacy कर सकती है। क्योंकि जो Surrogacy Bill 2019 में इंट्रोड्यूस किया गया था उस पर भी ये बात कही गई थी, अगर कोई भी मदर सैरोगेटेड मदर बनना चाहती तो वहाँ पे भी कमर्शियल पर्पस इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए कि आप हमारे बच्चे को जन्म दो, हम आपको 10 लाख 50 लाख रुपए देंगे। तो ऐसा कोई भी you know लेन देन नहीं होना चाहिए, बिचौलिया नहीं होना चाहिए। वो जो फीमेल है वो पहले से मैरिड होना चाहिए, उसका खुद का भी एक बच्चा होना चाहिए, साथ ही साथ वो अपने पूरे लाइफ टाइम में केवल एक ही बार सैरोगेटी, surrogacy कर सकती है, मतलब एक ही बार सैरोगेटेड मदर बन सकती है। ये सारे क्लॉजेज भी हमने Surrogacy Bill 2019 में इंट्रोड्यूस किए थे। क्लियर हो गया। साथ ही साथ ये जो फीमेल है ये मैरिड होना चाहिए, जैसा कि मैंने कहा, इसका अपना एक बच्चा भी होना चाहिए जो कि लगभग 3 साल का होना चाहिए, 3 साल या उससे बड़ा होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर bank should not supply the gamete of single donor to more than one couple. ऐसा नहीं है कि एक बच-, एक कोई फीमेल, कोई एक मेल है जिसने अपना स्पर्म डोनेट किया और बहुत सारे लोगों के बीच में वो ये स्पर्म, अ, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, नहीं, single sperm for a person, single donor more than couple के लिए नहीं हो सकता। ये आयुष्मान खुराना की मूवी नहीं चल रही है क्योंकि, ठीक है। चलिए अगली बात कर लेते हैं condition for offering ART services. अब क्या-क्या कंडीशन है यहाँ पर हम वो देख लेते हैं। ART procedure can only be carried out with the written inform consent. जो भी यहाँ पे कपल इन्वॉल्व हो रहे हैं, मदर फादर और थर्ड पर्सन, उनके सबके बीच में एक फॉर्मल कॉन्टैक्ट होना चाहिए जो कि रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए। साथ ही साथ इसमें साफ-साफ ये बात लिखी होनी चाहिए कि ये जो बच्चा होगा, ये जो सैरोगेटेड बच्चा होगा, उसमें सैरोगेटेड मदर का कोई भी you know वो अपना अधिकार भविष्य में, ऐसा नहीं कि हमारा बच्चा है बाद में देने से मना कर दे या वो बाद में अपना अधिकार जताने लगे, तो नहीं, डोनर का इसमें कोई भी अधिकार नहीं रहेगा, साफ-साफ इस बिल में इंट्रोड्यूस किया गया है। साथ ही साथ अब जो भी मदर surrogacy करवाती है या जो सैरोगेटेड मदर है, थर्ड मदर जो है, अगर डिलीवरी के समय उसकी डेथ हो सकती है, उसको कुछ फिजिकल इश्यूज हो सकते हैं, हेल्थ इशू हो सकते हैं, तो उसके लॉसेस के लिए इंश्योरेंस ही करवाया जाएगा। साथ ही साथ इंश्योरेंस कवर के साथ साथ वो जो दंपत्ति या जो कपल होंगे जो कि surrogacy करवा रहे हैं उस थर्ड महिला का टेक केयर भी करेंगे, ऐसा इसमें कहा गया है। A clinic is prohibited from offering to provide child of predetermined sex. कोई भी क्लिनिक जो है, जैसे कि आपने surrogacy कराई या फिर आप, अ, IVF करवा रहे हैं, तो उसमें प्री डिटरमाइंड सेक्स नहीं होगा कि लड़का का जन्म होगा कि लड़की का। अगर ऐसा कोई करता है तो ये पनिशेबल ऑफेंस माना जाएगा। हाँ, बस ये ज़रूर चेक किया जाएगा कि उसमें कोई भी जेनेटिक डिसीज तो नहीं है, एम्ब्रो, एम्ब्रो जो इम्प्लांटेशन हो रहा है उसमें कोई भी जेनेटिक प्रॉब्लम तो नहीं है, ये बात चेक की जाएगी, लेकिन सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं किया जाएगा। ये कंडीशन भी इस बिल में इंट्रोड्यूस की गई है। अब बच्चे के राइट्स क्या होंगे? बच्चे का जन्म हो गया, अब बच्चे के राइट्स क्या होंगे? जैसा कि मैंने कहा डोनर का कोई राइट नहीं होगा, पहली चीज़ तो ये बायोलॉजिकल जो पेरेंट्स हैं उनका ही राइट होगा, जो मदर और फादर है। उस बच्चे के पास वो सारे अधिकार होंगे जो नॉर्मल बर्थ की कंडीशन में किसी बच्चे को अधिकार होते हैं, तो वो सारे प्रिविलेजेस, वो सारे अधिकार उस बच्चे को भी दिए जाएंगे। क्योंकि लगातार बहुत समय से ऐसा होता जा रहा है कि भारत एक जो है वो हब बनता जा रहा है कि फॉरेनर, फॉरेनर्स भी यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर surrogacy करवाते हैं, है ना, और फिर बच्चे को एडॉप्ट करने से मना कर देते हैं या चले जाते हैं। तो ऐसे केस में उस बच्चे का क्या, तो उसके लिए भी यहाँ पे कुछ लॉजेस बनाए जाने चाहिए, है ना। इस बिल में ये बातें मेंशन नहीं है। दूसरी बात यहाँ पे कर लेते हैं नेशनल और स्टेट बोर्ड के बारे में। इस बिल में लिखा है कि नेशनल और state board for the surrogacy constitute किए जाएंगे और उनके पास कुछ पावर्स भी होंगी। कैसी पावर्स होंगी? ये एआरटी से रिलेटेड जो एडवाइस है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दे सकते हैं। अगर कोई चीज़ रिव्यू करनी है, मॉनिटर करनी है और या वो किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है इस एक्ट के अंतर्गत, तो इस नेशनल और स्टेट बोर्ड के रिकमेंडेशन से किया जा सकता है। Code of conduct for the ART clinic और BANK के लिए भी ये नेशनल और स्टेट बोर्ड बना सकती है। तो ये सारी बातें हमारे नेशनल और स्टेट बोर्ड्स के पास होंगी, जिसको इस बिल में कॉन्स्टिट्यूट करने की बातें कही गई हैं। अब यहाँ पे ऑफेंस और पेनल्टी की बात कर लेते हैं। तो देखिए, जैसे कि अब जो सेरोगेटेड बच्चा जन्म लिया है, अब उसके साथ कोई उसका, अ, फिजिकल या मेंटल अब्यूज़ तो नहीं हो रहा है, उसको एक्सप्लॉइट तो नहीं किया जा रहा है, तो उसके अंतर्गत इसको ऑफेंस माना जाएगा। इसके अलावा जो गैमेट होता है उसकी ट्रेडिंग, इंपोर्ट करना, परचेजिंग करना, सेलिंग करना, ये सब भी इलीगल माना जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर using intermediate to obtain donor, मतलब जो दलाल या इंटरमीडिएट होते हैं उनका इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल मना है, कोई कमर्शियल इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। उस कपल को या उस वुमेन ने जिसने surrogacy की है उसका भी कोई एक्सप्लोटेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। ना ही गैमे-, गैमेट डोनर किसी भी फॉर्म का, अ, किसी भी तरीके से, वो जो जैसे कि कोई किसी व्यक्ति ने स्पर्म को डोनेट किया और किसी लेडी ने surrogacy की है तो उस पर you know ज़बरदस्ती हरास कर रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ ये जो गैमेट है वो किसी एनिमल में, ऐसा नहीं कि आदमी का यहाँ पे गैमेट यूज़ किया है और एनिमल में इंसर्ट करा दिया, इस तरीके से एथिकल अनएथिकल वर्क्स भी नहीं होने चाहिए। यहाँ पर ये सारे ऑफेंसेस हैं।
इनके लिए कुछ पेनाल्टीज भी यहाँ पे बताई गई कि अगर पहली बार ऐसा कोई ऑफेंस होता है तो 5 से लेके 10 लाख रुपए तक को आपको यहाँ पे पेनाल्टी लगेगी। लेकिन दूसरी बार भी सेम ऑफेंस करते हैं तो उसमें क्या है, 8 से 12 साल तक की आपको सजा जेल होगी और 10 से बा-, अ, 20 लाख रुपए आपकी पेनाल्टी लगेगी। ठीक है, साथ ही साथ कोई भी क्लिनिक या BANK सेक्स डिटर्मिनेशन करता है, एआरटी लैब में सेक्स डिटर्मिनेशन करता है, तो उनको भी 5 से 10 साल की जो है वो स-, जेल हो सकती है और 10 से 25 लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है या दोनों हो सकते हैं। तो बिल में ये बातें भी इंट्रोड्यूस की गई हैं। अब बिल में प्रॉब्लम क्या है, तो एक प्रॉब्लम मैंने आपको बताई है फॉरेन के लिए, फॉरेनर्स जो आते हैं उनके लिए क्या यहाँ पे लॉज हैं, पहली चीज़ तो ये। दूसरी बात, यहाँ पे जो सिंगल पेरेंट्स हैं, मतलब फादर अकेला है, उसने मैरिज नहीं की, शादी नहीं की, लेकिन वो बच्चा चाहता है, तो उन, उनके लिए सिंगल पेरेंट्स के लिए surrogacy नहीं है, पहली चीज़। दूसरी बात, एलजीबीटी कम्युनिटी जो है उनके लिए भी यहाँ पे कोई राइट्स की बातें नहीं की गई हैं, उनके लिए भी ये बिल में कोई भी बातें नहीं की गई हैं। तो सिंगल पेरेंट्स, पुअर पेरेंट्स, अब जो गरीब हैं, अब ये टेक्निक है, टेक्नोलॉजी है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे पैसा लगता है, लेकिन कई बार तो बहुत से गरीब ब-, लोग भी ऐसे हैं जो बच्चे को कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो उन लोगों के लिए जब हम यहाँ पे सोशल जस्टिस की बातें करते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन में, जब हम फाइनेंशियल जस्टिस तो नहीं हो सकता लेकिन हम उनकी भी बातें करते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन में, तो हम जब सोशल जस्टिस की बातें कर रहे हैं तो गरीबों के लिए यहाँ पे गरीबों का हित क्यों मारा जा रहा है, उनके लिए भी आरटी में इस बिल में कोई ना कोई क्लॉजेस तो होने चाहिए। एलजीबीटी कम्युनिटी के लिए कोई क्लॉजेस नहीं है, सिंगल पेरेंट्स के लिए कोई क्लॉजेस नहीं है। अगर कोई फीमेल है जो विडो हो जाती है, है ना, अब हस्बैंड की डेथ हो गई, विडो हो गई, ये बच्चे नहीं है और वो ये सब करना चाहती है, तो उसके लिए, उनके लिए भी कोई भी क्लॉजेज यहाँ पर नहीं है। ये प्रॉब्लम इस बिल में आई है। दूसरी बात, जब surrogacy बिल 2019 में आया था उसको Lok Sabha से पास हुआ, अभी तक राज्यसभा से पास नहीं हुआ, और उसी बीच में आपने ART Bill दूसरा लाया है जो Lok Sabha से पास हो गया, लेकिन अभी इसको राज्यसभा में लाना है। तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट के यहाँ पे यू नो पर्सन्स हैं वो ये कह रहे हैं हम दोनों बिल को साथ में राज्यसभा से, अ, राज्यसभा में लाएंगे और कोशिश करेंगे इन बिल को पास कराने की। तो ये दो बिल हैं जो बहुत अहम बिल हैं जिनको जल्द से जल्द राज्यसभा से पास होने की ज़रूरत है। तो ये सारी बातें इस बिल में कही गई हैं। आई थिंक आपको ये टेक्निक समझ में आई होगी कि ये टेक्निक क्या है और क्या ये बिल अभी इंट्रोड्यूस किया गया था Lok Sabha में। सो, कैसा क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम हो सकता है, अगर आप एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखें तो कैसा क्वेश्चन बनेगा। तो क्वेश्चन पहला बन सकता है कि which of the following pair is are correct. Gestational surrogacy, surrogated mother is genetically related. Traditional surrogacy, surrogated mother is not genetically related. तो आप कहेंगे कि मैडम आपने तो अभी उल्टा बताया था, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है, है ना। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट इनकरेक्ट है, क्योंकि ट्रेडिशनल surrogacy में मदर जेनेटिकली इन्वॉल्व नहीं, जेनेटिकली इन्वॉल्व होती है, जबकि जेस्टेशनल surrogacy में जेनेटिकली इन्वॉल्व नहीं होती। क्लियर है? तो इस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम हो सकता है। तो एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़कर जा रही हूँ जिसका आंसर आई होप आप लोग कमेंट सेक्शन में देंगे।
सो क्वेश्चन है हमारे पास, देखेंगे which article of Indian constitution deal with social justice. Article 39, 38, 41 या 43, जो भी आपका आंसर है आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। Thank you so much. अगर आज की क्लास का PDF आप चाहते हैं तो parcham की वेबसाइट पे या फिर parcham के एप्लीकेशन के जरिए आज की PDF ले सकते हैं। Take care.